नमस्ते, स्वागत है आपका हमारी नई वीडियो में। इस वीडियो में हम बनाएंगे sidebar using React and Tailwind CSS। तो आप देख सकते हैं हमारे पास लार्ज sidebar शो हो रही है एंड ये sidebar हमारे पास कम्प्लीटली रिट्रैक्टेबल है into a mini sidebar. यहाँ पे हमारे पास आइकन शो हो रहे हैं। अगर हम आइकन पे होवर करें तो हमारे पास साइड पे फ्लोटिंग लेबल हमें दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे होम दिखाई दे रहा है, dashboard, projects, calendar, task, reporting, setting and help. And ये हमारे पास कम्प्लीटली रिट्रैक्टेबल है। तो इस sidebar को हम बनाएंगे इस वीडियो में। एंड हमने दो इमेज यूज़ की हुई हैं, लोगो एंड यहाँ पे प्रोफाइल। तो उन इमेजेस का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड इसका कंप्लीट कोड भी आपको इस गिटहब रेपो में मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इसके साथ शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। हम आ चुके हैं अपने वी एस कोड में और यहाँ पे मैंने फोल्डर ओपन कर रखा है sidebar. ये हमारे पास React स्टार्टर प्रोजेक्ट है जिसमें हमारे पास Tailwind CSS installed है। एंड इस React स्टार्टर प्रोजेक्ट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड हमने इस पर कंप्लीट वीडियो बनाई हुई है कि हम React प्रोजेक्ट कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं एंड उसमें Tailwind CSS कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो उस वीडियो का कार्ड आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा, तो आप उस वीडियो को देख के यहाँ तक पहुँच जाएंगे एंड then यहाँ से आप कंटिन्यू कर सकते हैं। तो चलते हैं अपने सोर्स फोल्डर में। यहाँ पे app dot C S S है, ये हमें नहीं चाहिए, इसको हम डिलीट कर देते हैं। App dot J S x में हमारे पास ये कोड पड़ा हुआ है। App dot C S S हमने हटा दिया तो इंपोर्ट को भी हम हटा देंगे। अब इसके बाद हमारे पास एसेट्स फोल्डर में लोगो डॉट पी एन जी है and profile dot P N G है, जिन्हें हम यूज़ करेंगे। एंड हम इसमें यूज़ करेंगे लूसिड React आइकन्स, तो वो हमें इंस्टॉल करने पड़ेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे न्यू टर्मिनल ओपन करते हैं, N P M I lucide react. तो अब लूसिड React आइकन्स हमारे पास इंस्टॉल हो जाएंगे। तो ये इंस्टॉल हो चुके हैं। अब चलते हैं अपने कोड पे। तो हमें चाहिए sidebar component, तो उसके लिए सोर्स फोल्डर में यहाँ पे एक कंपोनेंट्स फोल्डर बना लेंगे एंड कंपोनेंट्स फोल्डर में sidebar dot J S X, sidebar dot J S X में चलते हैं। यहाँ पे एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट फंक्शन sidebar, ये लेगा हमारे पास चिल्ड्रन। इसके अंदर चलते हैं और यहाँ पे रिटर्न कर देते हैं। अब चलते हैं अपने app dot J S x में और इस हेलो वर्ड को हम हटा देंगे। यहाँ पे लगाएंगे एक डिव जिसको हम स्टाइल दे देंगे डिस्प्ले फ्लेक्स।
इसके अंदर चलते हैं और यहाँ पे लगा देंगे sidebar. तो sidebar हमारे पास इंपोर्ट हो गई, तो ये हमारे पास sidebar आ गई। तो हम Tailwind CSS use कर रहे हैं, तो यहाँ पे हमने Tailwind CSS लगाई है, तो ये डिस्प्ले फ्लेक्स हो गया हमारे पास। सेव करते हैं। अब चलते हैं अपने sidebar डॉट जे एस एक्स में और यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे साइड टैग। अब इस साइड टैग को हम दे देंगे स्टाइलिंग, क्लास नेम, हाइट दे देंगे स्क्रीन। इसके बाद नैब लेंगे, नैब को भी हम स्टाइलिंग दे देंगे, हाइट दे देंगे full, display flex, flex direction column, background कर देंगे वाइट, बॉर्डर आर, तो बॉर्डर आर हमारे पास बॉर्डर राइट विड्थ वन पिक्सल है। इसके बाद शेडो एस एम लगा देंगे। अब इसके अंदर चलते हैं और यहाँ पे लेंगे हम एक डिव और इस डिव को भी देते हैं स्टाइलिंग, पैडिंग दे देंगे four, padding bottom two, display flex, justify between and items centre. तो अगर हम सेव करें और रिफ़्रेश करते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे ये हमारे पास लाइन शो हो रही है। तो ये हमारे पास sidebar बन चुकी है। अब चलते हैं इसके अंदर और यहाँ पे हमें लगाना है लोगो, तो उसके लिए यूज़ करेंगे इमेज टैग और लोगो हमारे एसेट्स फोल्डर में, तो उसको यहाँ पे इंपोर्ट कर लेते हैं। Import logo from dot dot slash assets slash logo dot P N G और इमेज में चलते हैं और इसको सोर्स दे देंगे लोगो। सेव करते हैं तो आप देखेंगे हमारे पास यहाँ पे लोगो शो हो रहा है। अब इसको स्टाइलिंग दे देते हैं, क्लास नेम इसको विड्थ देते हैं थर्टी टू। सेव करते हैं तो हमारा लोगो सेट हो गया। अब इस लोगो के नीचे हमें एक बटन चाहिए, यहाँ पे हमें एक बटन चाहिए जिससे हम अपनी sidebar को retractable बना सकते हैं। तो यहाँ पे एक बटन लगा देंगे, बटन के अंदर यूज़ कर लेंगे शेवरॉन फर्स्ट, तो ऊपर हमारे पास हमारा आइकन इंपोर्ट हो गया। सेव करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे ये आइकन शो हो रहा है। अब इस बटन को भी देते हैं स्टाइलिंग, क्लास नेम, पैडिंग दे देंगे one point five, rounded L G, background grey fifty, hover पे बैकग्राउंड ग्रे हंड्रेड हो जाए। सेव करते हैं तो अब हमारे पास ये आइकन सेट हो गया। तो होवर करने पे हमारा इसका बैकग्राउंड चेंज हो रहा है। अब इसके बाद हमारे पास हम शो करेंगे अपने चिल्ड्रन, जो कि होंगी हमारी sidebar आइटम्स, जो कि हमारे सेंटर में आएंगी सारी sidebar आइटम्स। तो अभी के लिए यहाँ पे हम लेंगे एक अनऑर्डर्ड लिस्ट और इसके अंदर डाल देंगे चिल्ड्रन। इस अनऑर्डर्ड लिस्ट को देते हैं styling, flex one, padding x three. Save करते हैं। अभी चिल्ड्रन कोई नहीं है तो हमारे पास कुछ भी शो नहीं हो रहा। sidebar आइटम पे हम बाद में काम करेंगे, अभी नीचे चलते हैं और यहाँ पे प्रोफाइल बना लेते हैं अपनी। तो उसके लिए यहाँ पे एक डिव लेते हैं, इसको दे देंगे styling, border top, flex, padding three. इसके अंदर चलते हैं, यहाँ पे हमें फिर से इमेज चाहिए जो कि होगी हमारी प्रोफाइल इमेज। तो वो भी हमारे पास एसेट्स फोल्डर में, तो उसको भी इंपोर्ट कर लेते हैं। Import profile from assets profile dot P N G और यहाँ पे इसको सोर्स देते हैं प्रोफाइल। सेव करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पे हमारे पास constGenius का लोगो आ चुका है। अब इसको भी हम स्टाइलिंग दे देंगे, क्लास नेम विड्थ दे देंगे टेन, हाइट दे देंगे ten, rounded M D. Save करते हैं तो हमारे पास ये लोगो छोटा हो गया। अब साइड में हमें चाहिए अपनी जीमेल आना चाहिए, नेम आना चाहिए, तो उसके लिए यहाँ पे एक डिव लेते हैं। इस डिव को स्टाइलिंग देते हैं flex, justify between, item center, overflow hidden. इस डिव के अंदर चलते हैं, यहाँ पे लेंगे एक और डिव, इसको देते हैं स्टाइलिंग लीडिंग फोर, इसके अंदर एच फोर टैग लेंगे, इसके अंदर लिख देते हैं constGenius। इसको भी देते हैं styling, class name, font semi bold. Save करते हैं तो हमारे पास ये constGenius लिखा हुआ आ रहा है। तो लीडिंग फोर हमारे पास लाइन हाइट वन आर ई एम की है हमने, और यहाँ पे नीचे फॉन्ट वेट सिक्स हंड्रेड की है। अब इसके नीचे एक और स्पैन लगाते हैं, स्पैन के अंदर लिख देंगे हम email, constgenius at the rate Gmail dot com. Span में लगाते हैं class name, text XS, text grey, सिक्स हंड्रेड। सेव करते हैं तो हमारे पास यहाँ पे हमारी जीमेल भी आ गई। अब इसके बाद हमें साइड में एक लोगो चाहिए जिससे हम लॉग आउट कर सकते हैं, तो उसके लिए यहाँ पे एक आइकन लगाते हैं मोर वर्टिकल और इसका साइज़ कर देंगे हम ट्वेंटी। सेव करते हैं तो हमारे पास ये आइकन भी आ गया है। अब इसकी स्पेसिंग जैसी हम आइटम्स डालेंगे वैसे इसकी स्पेसिंग भी सही हो जाएगी। तो अब हमें बनाना है अपनी sidebar आइटम। तो नीचे चलते हैं, यहाँ पे export function sidebar item, ये लेगी हमारे पास icon, text, active and alert. इसके अंदर चलते हैं और यहाँ पे रिटर्न कर देंगे लिस्ट आइटम। लिस्ट आइटम के अंदर होगा हमारा आइकन, आइकन के बाद एक स्पैन और स्पैन में होगा हमारा टेक्स्ट। सेव करते हैं तो भी हमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा क्योंकि हमने यहाँ पे कुछ आइटम्स डाली नहीं हुई। तो यहाँ पर sidebar के अंदर हम डाल देंगे sidebar आइटम। तो ऊपर हमारे पास sidebar आइटम इंपोर्ट हो गई। अब इसमें डाल देते हैं आइकन, जो कि होगा सबसे पहले हमारे पास होम। तो लूसिड React से होम आइकन इंपोर्ट हो गया और इसका साइज़ कर देंगे हम ट्वेंटी। अब इसके बाद टेक्स्ट कर देंगे हम होम। सेव करते हैं तो आप देखेंगे हमारे पास आइकन आ गया और टेक्स्ट आ गया हमारे पास होम। अब हमें और भी sidebar आइटम चाहिए और यहाँ पे हम डाल देंगे अलर्ट होम के साथ। अभी अलर्ट हम शो करेंगे यहाँ पे, जो कि हम स्टाइलिंग में सेट करेंगे sidebar आइटम में। अभी हमें और sidebar आइटम चाहिए तो वो भी हम लगाते हैं sidebar आइटम आइकन। यहाँ पे लेंगे हम लेआउट डैशबोर्ड और इसका साइज़ कर देंगे हम ट्वेंटी और यहाँ पे टेक्स्ट होगा हमारे पास डैशबोर्ड। इसको कर देंगे हम एक्टिव और यहाँ पे इसको कर देते हैं क्लोज़। तो हमारे पास डैशबोर्ड भी आ गया। अब हमें और भी चाहिए तो उसको मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देता हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाए हमें sidebar आइटम्स लगाने में। तो ये मैंने की कॉपी और यहाँ पे हम कर देते हैं sidebar items paste. Save करते हैं तो भी हमने आइकन्स इंपोर्ट नहीं किए, तो आइकन्स सारे इंपोर्ट भी कर लेते हैं यहाँ पे।
तो इंपोर्ट भी मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे हम इंपोर्ट कर देंगे पेस्ट। सेव करते हैं तो अब हमारे पास सारी sidebar आइटम्स हमें यहाँ पे शो हो रही हैं। Home, dashboard, projects, calendar, task, reporting, setting, help. तो अब हमारी सारी sidebar आइटम्स आ चुकी हैं। अब हमें देनी है इन्हें स्टाइलिंग। तो उसके लिए चलते हैं अपने sidebar में और यहाँ पे सबसे पहले हमारे पास लिस्ट आइटम है तो इसको देते हैं हम स्टाइलिंग। क्लास नेम इसको देते हैं रिलेटिव, तो यहाँ पे ले लेंगे हम relative flex items centre P Y two P X three M Y one, font कर देंगे medium, rounded M D, cursor कर देंगे पॉइंटर, ट्रांजिशन लगाएंगे कलर्स, transition colours group. अब अगर हमारे पास एक्टिव ट्रू है तब हमारे पास लग जाए ये वाली styling, BG gradient to top right from indigo 200 to indigo 100, text indigo 800। तो ये हमारे पास स्टाइलिंग लग गई। अगर हमारे पास एक्टिव फॉल्स है तब हमारे पास ये वाली स्टाइलिंग लग जाए। Hover BG indigo 50, text grey 600। Save करते हैं तो अब हमारे पास आप देखेंगे यहाँ पे ये सेट हो चुके हैं। और अगर मैं किसी sidebar आइटम पे होवर कर रहा हूँ तो उस पर हमारे पास इंडिगो 50 हमें दिखाई दे रहा है। तो अब ये हमारे पास इतनी स्टाइलिंग सेट हो चुकी है। तो अब इस पेन को भी स्टाइलिंग देते हैं। यहाँ पे क्लास नेम इसको विड्थ दे देंगे 52 एंड मार्जिन लेफ्ट दे देंगे 3। सेव करते हैं तो अब हमारे पास ये सही से आ रहा है। अब यहाँ पे हमारे पास ये कुछ सही से नहीं आ रहा तो ऊपर चलते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास constGenius लिखा हुआ है और यहाँ पे इमेज वाले डिफ के नीचे यहाँ पे हमें स्टाइलिंग देनी पड़ेगी। इसको विड्थ दे देंगे 52 एंड मार्जिन लेफ्ट दे देंगे 3। सेव करते हैं तो अब हमारे पास ये भी सही से आ रहा है। तो अब इतना हमारा हो चुका है। अब हमें बनाना है अपना अलर्ट, जो कि हमें यहाँ पे एक डॉट शो होगा। तो उसके लिए यहाँ पे नीचे चलते हैं और इस पैन के नीचे यहाँ पे ले लेंगे अलर्ट।
इस अलर्ट के अंदर एक डिव लेते हैं और इसको देते हैं स्टाइलिंग। क्लास नेम यहाँ पे दे देंगे एब्सोल्यूट, राइट कर देंगे टू, विड्थ कर देंगे टू, हाइट कर देंगे two, rounded, background indigo 400। Save करते हैं। तो अब हमारे पास ये डॉट यहाँ पे शो हो रहे हैं। तो जिस जिसमें हमने अलर्ट डाला है, होम और प्रोजेक्ट्स में डाला है, तो उसी में हमें ये डॉट शो हो रहे हैं। तो अब हमारे पास फुल साइज sidebar complete हो चुकी है। अब हमें काम करना है अपनी मिनी sidebar पे। तो मिनी sidebar के लिए सबसे पहले हमें स्टेट वेरिएबल चाहिए होंगे, तो उनको ले लेंगे हम यहाँ पे const expanded and set expanded equal to use state, इसको कर देंगे ट्रू। अब ये हमारे पास टॉगल होगा हमारे इस बटन क्लिक पे। तो यहाँ पे ये हमारा बटन है, तो यहाँ पे ऑन क्लिक, ऑन क्लिक पे हम टॉगल कर देंगे एक्सपेंडेड को। तो यहाँ पे ले लेंगे सेट एक्सपेंडेड करंट और इसको कर देंगे हम टॉगल। तो ये हमारे पास टॉगल हो रहा है यहाँ पे। अब अब एक्सपेंडेड वेरिएबल के अकॉर्डिंग ही हम अपना आइकन शो करेंगे। तो यहाँ से इस आइकन से लग रहा है हमें क्लोज़ करनी है और दूसरा आइकन होगा इसे ओपन करने के लिए। तो यहाँ पे हम ले लेंगे एक्सपेंडेड। तो सबसे पहले हमें यही वाला आइकन शो होगा अगर एक्सपेंडेड हमारे पास ट्रू है, और अगर हमारे पास फॉल्स है तो हमें शो होगा शेवरॉन लास्ट। तो शेवरॉन लास्ट हमारे पास ऊपर इंपोर्ट हो गया। सेव करते हैं और अगर मैं बटन पे क्लिक करूँगा तो हमारे पास ये आइकन चेंज हो रहा है। अब जब हमारी मिनी sidebar आएगी तब हमें ये लोगो नहीं दिखाई देगा, तो उसके लिए यहाँ पे हम इसको स्टाइलिंग देते हैं। तो यहाँ पे इसको हटा देते हैं और यहाँ पे सबसे पहले लेंगे ओवरफ्लो हिडन, ट्रांजिशन ऑल। इसके बाद अगर एक्सपेंडेड ट्रू है तो इसकी विड्थ हो हमारे पास 32, नहीं तो इसकी विड्थ होगी हमारे पास 0। सेव करते हैं और अगर मैं क्लिक करूँ यहाँ पे तो हमारे पास हमारा लोगो चला गया और क्लिक किया तो हमारे पास लोगो आ गया। तो यहाँ पे हमारी मिनी sidebar शो होगी और यहाँ पे हमारी full size sidebar show हो रही है। अब ऐसे ही हमें इसके लिए भी करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमारे पास ये डिव है तो हमें इमेज शो होनी चाहिए और ये हम कर देंगे हाइड। तो उसके लिए यहाँ पे इनको ऐसे ले लेंगे, इसको कट कर देते हैं, इसको कट, बैक टिक लगा देंगे यहाँ पे। अब इसके बाद ओवरफ्लो हिडन के बाद हम लगा देंगे transition all and transition all के बाद यहाँ पे एक्सपेंडेड के अकॉर्डिंग इसकी विड्थ सेट करेंगे। तो यहाँ पे एक्सपेंडेड, एक्सपेंडेड अगर ट्रू है हमारे पास तो विड्थ हो जाएगी 52 एंड मार्जिन लेफ्ट 3। अब इस विड्थ और मार्जिन लेफ्ट को हम हटा देंगे और अगर ये फॉल्स है हमारे पास तो इसकी विड्थ हो जाएगी 0। सेव करते हैं और आउटपुट में देखते हैं। तो जैसे ही मैंने क्लिक किया तो हमारे पास ये भी हाइड हो गया, हमारा आइकन भी हाइड हो गया। तो इतना हमारा मिनी sidebar का काम कंप्लीट हो चुका है। अब हमें यहाँ पे सिर्फ आइकन शो करने हैं, तो उसको अब सेट करते हैं। तो उसके लिए हमें अपनी एक्सपेंडेड स्टेट को कम्युनिकेट करना पड़ेगा अपने चिल्ड्रन के साथ, जो कि हमारी sidebar आइटम। तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे कॉन्टेक्स्ट का। तो यहाँ पे बनाते हैं context, const sidebar context equal to create context. तो ऊपर हमारे पास क्रिएट कॉन्टेक्स्ट इंपोर्ट हो गया। अब यहाँ पे हमारा चिल्ड्रन है, तो इस चिल्ड्रन को हम रैप कर देंगे प्रोवाइडर के अराउंड। तो यहाँ पे ले लेंगे sidebar context dot provider और इस प्रोवाइडर के अंदर डाल देंगे अपने चिल्ड्रन को और यहाँ पे हम पास करवा देंगे एक्सपेंडेड। अब इस एक्सपेंडेड को हम एक्सेस कर सकते हैं अपने चिल्ड्रन में, जो कि हमारा sidebar आइटम। तो यहाँ पे हम ले लेंगे const expanded equal to use context, यहाँ पे sidebar कॉन्टेक्स्ट। अब एक्सपेंडेड हमारे पास आ गया है। अगर एक्सपेंडेड से हम इसको हाइड और शो कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा टेक्स्ट है ये, तो यहाँ पे आएंगे हम, इसको हटा देते हैं और यहाँ पे कर देंगे overflow hidden, transition all and expanded. अगर हमारे पास ट्रू है तो इसकी विड्थ हो जाए हमारे पास 52, मार्जिन लेफ्ट 3। अगर ये हमारे पास फॉल्स है तो विड्थ हो जाए हमारे पास 0। सेव करते हैं। अब ऐसे ही अलर्ट के लिए करेंगे हम, तो अलर्ट में चलते हैं। यहाँ पे एक्सपेंडेड। एक्सपेंडेड अगर हमारे पास ट्रू है तो हमारे पास अलर्ट यहीं पे रहेगा। अगर हमारे पास ये ट्रू नहीं है तो अलर्ट चला जाएगा हमारे पास टॉप टू पे। सेव करते हैं और यहाँ पे अगर हम क्लिक करें तो हमारी ये साइड स्मॉल हो गई और अगर क्लिक करेंगे तो हमारी sidebar बड़ी हो गई। तो स्मॉल sidebar में भी हमारे आइकन अब सही से आ रहे हैं और हमारा अलर्ट आइकन भी यहाँ पे हमें शो हो रहा है। तो अब ये हमारे पास हो गया। अब हमें यहाँ पे चाहिए फ्लोटिंग टेक्स्ट दिखाना चाहिए हमें कि जैसे मैं यहाँ पे होवर कर रहा हूँ तो हमारे पास यहाँ पे साइड में लिखा है होम, यहाँ पे डैशबोर्ड, यहाँ पे प्रोजेक्ट्स, यहाँ पे कैलेंडर। तो उसको हम बनाते हैं। अब उसके लिए एंड में आएंगे हम, यहाँ पे अगर एक्सपेंडेड फॉल्स है तभी हमारे पास हमारा फ्लोटिंग टेक्स्ट हमें दिखाई देना चाहिए। यहाँ पे ले लेंगे हम एक डिव और इसके अंदर लिख देंगे टेक्स्ट। अब इसको देते हैं हम स्टाइलिंग, क्लास नेम कर देंगे इसे एब्सोल्यूट, लेफ्ट कर देंगे full, rounded MD, padding X two, padding Y one, margin left six, background indigo hundred and text कर देंगे इंडिगो एट हंड्रेड, टेक्स्ट कर देंगे स्मॉल। सेव करते हैं तो आप देखेंगे हमारे पास यहाँ पे फ्लोटिंग टेक्स्ट हमें दिखाई दे रहा है, बट हमें ये होवर करने पे दिखाई देना चाहिए। तो उसके लिए सबसे पहले इसको कर देंगे हम इनविजिबल, ओपेसिटी कर देंगे ट्वेंटी एंड कर देंगे ट्रांसलेट एक्स थ्री, ट्रांजिशन लगा देंगे ऑल। अब करेंगे ग्रुप ओवर विजिबल, इसके बाद ग्रुप ओवर ओपेसिटी कर देंगे हंड्रेड एंड लास्ट में ग्रुप ओवर ट्रांसलेट एक्स कर देंगे ज़ीरो। सेव करते हैं और अगर मैं अपने आइकन्स पे होवर करता हूँ तो हमारे पास आप देख सकते हैं फ्लोटिंग टेक्स्ट, होम पर होम आ रहा है, dashboard, projects, calendar, task, reporting, setting and help. तो हमारी ये कस्टम sidebar कंप्लीट हो चुकी है using React and Tailwind CSS.
अब हम इसे फुल स्क्रीन में देख लेते हैं। तो फुल स्क्रीन में हमारी sidebar कुछ इस तरह से दिखाई दे रही है। हमारे पास यहाँ पे फ्लोटिंग लेबल्स भी आ रहे हैं और ये हमारे पास मैक्सिमाइज भी हो रही है एंड मिनिमाइज भी हो रही है। तो हमारी ये कस्टम sidebar कंप्लीट हो चुकी है using React and Tailwind CSS. And इसका कंप्लीट कोड आपको इस गिटहब रेपो मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो के एंड तक आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपकी कोई सजेशन है तो नीचे कमेंट कीजिए। इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.